Hello दोस्तों, नमस्कार। आइए स्टार्ट करते हैं ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून की क्लास। सबसे पहले देखिए आज के Vocabulary में पहला एक फ्रेज दे रखा है, call to account. Call to account एक फ्रेज है, और जब मैं फ्रेज कहता हूं तो इसका मतलब वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, शब्दों का समूह है। यहाँ पे कॉल एक शब्द है, टू शब्द है, अकाउंट है, तीन शब्द हैं, इनका समूह है, इसलिए इसको क्या कहा जाएगा, फ्रेज। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है रिबुक, या फिर इसका मतलब है होल्ड रेस्पॉन्सिबल, जिम्मेदार ठहराना कह सकते हो, या फिर डराना, धमकाना, डांटना, ये सब इसके मतलब हो सकते हैं। धमकाना भी हो सकता है, जिम्मेदार ठहराना भी हो सकता है। दूसरा है फर्दरेंस। फर्दरेंस में देखिए लास्ट में ए एन सी ई दे रखा है। अब जो ए एन सी ई या E N C E ending words होते हैं उनको हम नाउन नाम देते हैं, और फर्दरेंस का मतलब है, आप कह सकते हो फॉरवर्डिंग, या फिर आप इसे क्या कह सकते हैं, एडवांसमेंट, आगे बढ़ाने की क्रिया। आप इसे एडवांसमेंट कह सकते हैं या, आ, फॉरवर्डिंग कह सकते हैं, आगे बढ़ाने की क्रिया। न्यूगेटरी ये एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है फ्यूटाइल, या आप वेस्ट, अ, यूजलेस कह सकते हो, निरर्थक, व्यर्थ, ये सब इसका मतलब होगा हिंदी में। इनकर वर्ब है, इसका मतलब सफर या एक्सपीरियंस। इसका मीनिंग है बुरा परिणाम भुगतना, गलत परिणाम भुगतने को क्या बोलते हैं, इनकर। प्रीएम्प्ट है, ये वर्ब है, इसका मतलब होता है प्रिवेंट, रोकना। प्रीएम्प्ट का मतलब क्या है, रोकना, प्रिवेंट करना। मनूवर, मनूवर एक नाउन है, इसका मतलब ट्रिक होता है, या फिर आप इसे कहेंगे स्ट्रेटजेम, ट्रिक या स्ट्रेटजेम, तिकड़म या चाल, ये कहा जाता है किसको, मनूवर को। और काउंटेनेंस है, ये वर्ब है, इसका मतलब है गिव अप्रूवल, मीन्स सहमति देना, किसी चीज का सपोर्ट करना। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आज के इस सेशन में बहुत सारे वर्ड्स आपको सीखने को मिलेंगे, सेवन मैं बता चुका हूं, आगे भी काफ़ी सारे वर्ड्स नए हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और टाइटल है द एसेंस ऑफ टाइम। क्या बोलते हैं इसको, एसेंस। ओ एफ को बोलते हैं ओव या औ, एसेंस ऑफ टाइम। समय मतलब एसेंस होता क्या, पहले वो समझ लो। इंपॉर्टेंट जो होता है ना, सबसे इंपॉर्टेंट कोई चीज़ है उसको बोलते हैं एसेंस, ठीक है। एसेंस नाउन है, ये कैसे पता लग रहा है, क्योंकि द लग रखा है डिटर्मिनर, डिटर्मिनर के बाद में जो शब्द आता है वो नाउन। ये प्रेपोजिशन है, ये इसका ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट नाउन या प्रोनाउन होता है, ये प्रोनाउन नहीं है, इसलिए भी नाउन है। तो एसेंस ऑफ टाइम, तो टाइम की इंपॉर्टेंस मान लीजिए, टाइम का महत्व मान लीजिए, ठीक है। अब देखिए time is the is of the essence. अब टाइम सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है, एसेंस का मतलब सबसे इंपॉर्टेंट, महत्वपूर्ण, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो टाइम सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है, टाइम की वर्ब is है।
When it comes to, जब बात आती है एग्जीक्यूटिंग पॉलिटिकल मनूवर्स, जब बात आती है राजनीतिक तिकड़म बिठाने की, मनूवर्स का मतलब तिकड़म बताया मैंने आपको, चाल बताया, एग्जीक्यूट करने का मतलब है लागू करना, लगाना, क्रियान्वित करना। तो जब बात आती है राजनीतिक चाल या तिकड़म बैठाने की, तो समय सबसे महत्वपूर्ण बन जाता है। किस लिए? टू रिड्यूस। और तिकड़म किस लिए चाहिए? To reduce a government to a minority. भी कोई सरकार मेजोरिटी में है, कोई सरकार के पास बहुत ज़्यादा विधायक है, तभी तो वो सत्ता में है। अगर वो आपके पास टाइम है और आप तिकड़म से उस सरकार को माइनॉरिटी में ला दो, उसके विधायकों को बाहर निकाल के किसी और अपनी पार्टी में लेकर चले जाओ, तो इसके लिए ज़रूरत पड़ती है समय की। ठीक है, अब समझने वाली बात है, टाइम की वर्ब is है, इट की वर्ब कम्स है। और ये व्हेन इट कम्स टू, जब बात आती है इस चीज़ की, ये एक फ्रेज याद रखिएगा, व्हेन इट कम्स टू, तो जब भी ऐसा आएगा आगे आपको we zero के साथ I N G लगाना पड़ेगा। इसीलिए देखो यहाँ पे एग्जीक्यूटिंग मैंने करा है, ठीक है, व्हेन इट कम्स टू करके आगे V zero plus I N G place करना है। बाकी इसमें कुछ खास नहीं है। मनूवर्स का मतलब हमने देख ही लिया था, तिकड़म या चाल को बोलते हैं, ट्रिक को बोलते हैं, स्ट्रेटजम को बोलते हैं, रूज को बोलते हैं, प्लॉय को बोलते हैं, बहुत सारे वर्ड्स हैं। आगे देखिए, डिसिडेंट लेजिस्लेटर्स। डिसिडेंट्स क्या होते हैं? डिसिडेंट होते हैं डिसेंटर। डिसिडेंट नाउन है, इसका मतलब है डिसेंटर, या फिर इसे कहेंगे प्रोटेस्टर, बागी विधायक कह दीजिए, बागी को कह सकते हैं, ठीक है, या फिर आप इसे कह सकते हो जो सरकार से असहमति जताता हो, सरकार की आलोचना करता हो, उसको बोलते हैं। तो ये कौन से विधायक हैं? ये वो विधायक हैं जो बागी हो चुके हैं, ठीक है। नीड, इनको आवश्यकता है, नीड इसकी वर्ब है। टाइम, समय की, किस लिए? टू गैदर एनफ नंबर्स, ताकि पर्याप्त संख्या इकट्ठी की जा सके। पर्याप्त संख्या क्यों चाहिए? To vote out the regime, ताकि <coughs> जो सरकार है, रेजिम का मतलब यहां पे गवर्नमेंट से है, तो जो सरकार है उसको सत्ता से हटाने के लिए। वोट आउट का मतलब इतने कम वोट देना ताकि सरकार सत्ता से हट जाए, ठीक है, ये मतलब है। डिसिडेंट लेजिस्लेटर्स में डिसिडेंट, अ, लेजिस्लेटर मतलब बागी विधायक हो गए, और नीड जो है वो यहाँ पे इसकी वर्ब हो, अ, वर्ब हो गई, टाइम ये आ गया इसका ऑब्जेक्ट। तो डिसिडेंट लेजिस्लेटर्स जो हैं, बागी विधायक हैं, उनको ज़रूरत है टाइम की। टाइम क्यों चाहिए? पर्याप्त संख्या इकट्ठा करने के लिए। पर्याप्त संख्या इनको क्यों चाहिए? ताकि सरकार को सत्ता से हटाया जा सके। एक काम की बात यह है कि एनफ जो है इसके बाद में नंबर जो है नाउन है। अगर एनफ लगता है नाउन के साथ तो नाउन लगेगा, उससे पहले एनफ आएगा, और अगर एडजेक्टिव के साथ लगता है तो पहले एडजेक्टिव लगेगा, उसके बाद एनफ आएगा। तो एनफ का प्रयोग अगर एडजेक्टिव के साथ हो तो एनफ से पहले एडजेक्टिव आता है, और नाउन के साथ हो तो नाउन एनफ के बाद में आता है या नाउन से पहले एनफ आता है। ये सब मतलब है इसका।
रूलिंग पार्टीज जो सत्ता में है पार्टीज, नीड उनको आवश्यकता है किस चीज़ की, to close the window of opportunity. इनको आवश्यकता है विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी को क्लोज करने की। विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी क्या होता है? ये होता है एक प्रकार का अवसर आपके सामने है, ठीक है। तो आपके पास जो एक अवसर है उसको बंद करने की ज़रूरत है। इनको एक प्रोस्पेक्ट, एक संभावना दिख रही है, अवसर की संभावना दिख रही है, उसको बंद करने की ज़रूरत होती है। रूलिंग पार्टीज सत्ता में है उन पार्टीज को सून, जल्द ही, ऑफन यूजिंग द थ्रेट। और ये कैसा अक्सर कैसा कर, कैसे करते हैं ये काम? ये करते हैं धमकी का प्रयोग करके। और धमकी क्या, डराते कैसे, किस नाम पर है, डिस्क्वालिफिकेशन की। अगर तुम हमारे से हमारी पार्टी छोड़ के जाओगे तो तुम्हारी सदस्यता निरस्त कर दी जाएगी, डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। फॉर डेफेक्शन, किस लिए? दल बदलने के लिए। डेफेक्शन का मतलब होता है दल बदल, चेंजिंग साइड्स, इसका मतलब है चेंजिंग साइड्स, दल बदल को बोलते हैं डेफेक्शन, ठीक है। फिर समझिए, रूलिंग पार्टीज की वर्ब नीड है। रूलिंग पार्टीज जो हैं, सत्ता में जो पार्टियां होती हैं उनको आवश्यकता पड़ती है कि जो उनको अवसर दिख रहा है बागी विधायकों को, अवसर को तुरंत बंद कर दिया जाए। और कैसे? यूज करके डिस्क्वालिफिकेशन के थ्रेट के द्वारा। फॉर डेफेक्शन और डिस्क्वालिफिकेशन क्यों करना चाहिए? क्योंकि उन्होंने दल बदला है, क्योंकि उन्होंने पार्टी छोड़ी है। आगे देखिए क्या कह रहा है, it is in this backdrop. अब इसी पृष्ठभूमि में अगर बात करें, यही संभावना देखकर बात करें, बैकड्रॉप का मतलब पृष्ठभूमि होता है, दैट जुडिशियल इंटरवेंशन के न्यायिक हस्तक्षेप, इंटरवेंशन का मतलब होता है इंटरफेरेंस। क्या होता है इंटरवेंशन? इंटरफेरेंस, हस्तक्षेप। जुडिशियल का मतलब है न्यायिक। तो इसी पृष्ठभूमि में अगर बात करें तो न्यायिक हस्तक्षेप इन मैटर्स, मामलों में, कौन से मामले? Relating to disqualifying law makers, जो संबंधित है किससे? लॉ मेकर्स, जो विधायक लोग हैं उनको डिस्क्वालीफाई करने से संबंधित हैं। फॉर डेफेक्शन, किस लिए डिस्क्वालीफाई करना है? दल बदलने के लिए। टेक्स प्लेस, तो इसमें जुडिशियल इंटरवेंशन जो है वो आता है, न्यायिक हस्तक्षेप की जगह बन जाती है। कैसे? Either buying the time, dissidents time. Buy time का मतलब है किसी चीज़ को, अ, देरी करना, किसी चीज़ में आप कोई चीज़ के अंदर देरी करते हैं, जैसे इनको डिफेक्शन जो इन्होंने किया है, जो डिफेक्टर्स हैं, दल बदला है, अब सत्ता में जो पार्टी है वो तो चाहेगी फटाफट डिस्क्वालीफाई किया जाए, लेकिन कोर्ट का हस्तक्षेप ताकि और विलंब कर दिया जाए और उनको सही समय मिल जाए, ऐसा ही कुछ कहना चाह रहा है। Buying the dissidents time, dissidents का डिसेंटर होता है, तो बागी विधायकों को समय दिलाने के लिए और इधर के साथ और लगता है, allowing disqualification proceedings to go on unhindered, या फिर डिस्क्वालिफिकेशन के जो प्रोसीडिंग्स है, जो भी कार्यवाही है वो चली, चल, चले कैसे, अनहिंडर्ड मतलब बिना रुके, बिना किसी व्यवधान के। यहां तक समझिए। इट की वर्ब is है, जुडिशियल इंटरवेंशन की वर्ब टेक्स है, एक बात तो ये। It is in this backdrop, it यहाँ पे इंफेटिक वे में आ रहा है, जोर देने के लिए आ रहा है। तो इसी पृष्ठभूमि में अगर बात करें, इसी संभावना को लेकर बात करें, तो जुडिशियल इंटरवेंशन जो है वो स्थान लेता है, टेक्स प्लेस का मतलब अस्तित्व में आता है। इसी तरह के मामलों में न्यायिक हस्तक्षेप आता है, कोर्ट हस्तक्षेप करता है, ठीक है। और अब बीच में क्या दे रखा है, कौन से मैटर्स में, वो मैटर्स जो संबंधित है, रिलेटिंग के साथ में क्या लगता है, टू, जो संबंधित है किसमें, लॉ मेकर्स को डिस्क्वालीफाई करने के लिए, किस लिए, क्योंकि उन्होंने दल बदला है, डेफेक्शन किया है, ठीक है। और वो कैसे कर सकता है, जुडिशियल, अ, इंटरवेंशन कैसे आता है, या तो डिसिडेंट्स जो हैं उनको टाइम देकर, जो बागी विधायक है उनको टाइम देकर, या फिर डिस्क्वालीफाइंग प्रो-, डिस्क्वालिफिकेशन प्रोसीडिंग्स जो हैं उनको अलाउ करके कि वो अनहिंडर्ड चले, बिना रोक टोक के चले, बिना, बिना दुविधा के चले। अनहिंडर्ड का मतलब हो गया अनहेम्पर्ड, बिना कोई व्यवधान के। By its order granting time until July 12, अब से, सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है, सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया है, क्या, ग्रांट, ग्रांट मतलब देना, प्रदान करना। इनको टाइम दिया है, टाइम देने का आदेश दिया है कि कब तक टाइम दिया जाए, 12 जुलाई तक। किसको, डिसिडेंट शिवसेना लेजिस्लेटर्स, जो शिवसेना के विधायक हैं, अब जो बागी हो चुके हैं, डिसिडेंट शब्द का यूज किया है, बागी शिवसेना विधायकों को in the Maharashtra assembly, Maharashtra विधानसभा में टू रिप्लाई, किस लिए टाइम दिया है, रिप्लाई देने का, रिप्लाई देना किसको है, डेप्यूटी स्पीकर के नोटिस का, जो उपसभापति है उसके नोटिस का जवाब इनको देना है। Under the anti defection law, किसके तहत जवाब बनता है ये, ये जवाब बनता है एंटी डेफेक्शन लॉ है, मतलब दल बदलने के खिलाफ एक कानून है कि अगर कोई दल बदलेगा तो इसका उसको खामियाजा भुगतना पड़ेगा, उनकी सदस्यता रद्द की जा सकती है, ऐसा कुछ कानून है। उसके तहत the Supreme Court has effectively made it possible, Supreme Court ने इस चीज को प्रभावी रूप से संभव बना दिया है फॉर देम, उनके लिए, टू एक्चुअलाइज देयर ऑब्जेक्टिव, कि वो अपने जो ऑब्जेक्टिव है, अपना जो उद्देश्य है उसको पूरा करे, उसको यथार्थ रूप दे। एक्चुअलाइज मतलब एक्चुअल तरीके से रियल कंडीशन में लेकर आ जाए। Without the threat of disqualification for now, बिना कोई डिस्क्वालिफिकेशन के खतरे के, फॉर now मतलब हाल फिलहाल के लिए, वर्तमान में। फिर समझिए, बाई इट्स ऑर्डर, इट्स यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के लिए पॉजिटिव एडजेक्टिव है। अपने ऑर्डर के द्वारा, ऑर्डर में क्या है, टाइम दिया गया है, कब तक का, 12 जुलाई तक का। अंटिल है वो टाइम के लिए आता है, याद रखिएगा, ठीक है। और अंटिल नेगेटिव वर्ड हो रहे हैं, जहां पे अंटिल लगता है वहां पे नोट नहीं लगता है, ठीक है। तो अपना आदेश देकर आदेश दिया गया है कि भाई टाइम दिया जाए 12 जुलाई तक का। किसको टाइम देना है, डिसिडेंट शिवसेना लेजिस्लेटर्स को, उन शिवसेना विधायकों को जो बागी हो चुके हैं। कहां पर, महाराष्ट्र असेंबली में। किस लिए टाइम दिया है, रिप्लाई देने के लिए। रिप्लाई के साथ टू लगता है भाई, ठीक है। रिप्लाई किसको देना है, डेप्यूटी स्पीकर के नोटिस को। किसके तहत, एंटी डेफेक्शन लॉ के तहत। ऐसा करके सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है, सुप्रीम कोर्ट की वर्ब है वो हैज मेड है।
और इसकी, इसके लिए एडवर्ब इफेक्टिवली है। तो सुप्रीम कोर्ट ने प्रभावी तरीके से इस चीज़ को संभव बना दिया है फॉर देम, देम यहाँ पे आ रहा है डिसिडेंट लेजिस्लेटर्स के लिए, उन विधायकों के लिए, टू एक्चुअलाइज देयर ऑब्जेक्टिव, कि वो अपने उद्देश्य को क्या करें, यथार्थ रूप दें, एक्चुअलाइज करें मतलब रियल फॉर्म में लेकर आएँ। देयर यहाँ पे आ रहा है उन विधायकों के लिए पॉजेसिव एडजेक्टिव। बिना कोई डर के, दे यहाँ पे डिटर्मिनर है तो ये इसके नाउन हो गया। बिना डर के, डर किसका, डिस्क्वालिफिकेशन का, फॉर नाउ मतलब अब के लिए। आगे बढ़े, इट इज डाउटफुल, ये संदेह है इस बात में कि whether the court should have done this, कि क्या कोर्ट को ये करना चाहिए था। In the face of, in the face of एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है डेस्पाइट, इस चीज के बावजूद, किसके बावजूद, ए स्पेसिफिक बार के एक विशेष प्रतिबंध है। बार का मतलब क्या होता है, प-, अ, प्रोहिबिशन कह सकते हो, रेस्ट्रिक्शन कह सकते हो, एम्बार्गो कह सकते हो, बैन कह सकते हो, ठीक है। प्रतिबंध के कारण ऑन जुडिशियल इंटरवेंशन, प्रतिबंध लगा हुआ है किस चीज पर, कि कोर्ट इंटरवेंशन नहीं कर सकता, न्यायिक हस्तक्षेप नहीं हो सकता। इन डिस्क्वालिफिकेशन प्रोसीडिंग्स, किसमें, डिस्क्वालिफिकेशन की कार्यवाही में, एट एनी स्टेज, किसी भी स्टेज पर, प्रायर टू, जो स्टेज पहले आती है, किसके, फाइनल एजुडिकेशन के। एजुडिकेशन का मतलब होता है डिसीजन, निर्णय, अंतिम निर्णय के। अंडर द टेंथ शेड्यूल, और ये बात कहां दे रखी है, दसवीं अनुसूची में ये बात दी हुई है। फिर समझिए, इट की वर्ब is है, ये डाउटफुल है, याद रखिएगा डाउटफुल के बारे में, डाउट या डाउटफुल अगर ये दे रखा हो आपको, और अगर सेंटेंस पॉजिटिव हो, अगर सेंटेंस अफर्मेटिव हो, तो आपको कंजंक्शन लगाना है इफ या वेदर। अगर डाउट या डाउटफुल दे रखा है और अगर आपको, अ, इसके साथ में कंजंक्शन लगाना है, अफर्मेटिव सेंटेंस है तो वेदर लगेगा या इफ लगेगा। अगर डाउट या डाउटफुल दे रखा है और अब की बार एक संभावना बनाते हैं कि सेंटेंस नेगेटिव है, नेगेटिव सेंटेंस होने पर आपको यहां पे कंजंक्शन जो प्लेस करना है वो क्या होगा, दैट, ठीक है। अगर कंजंक्शन, अ, मतलब कंजंक्शन दैट तभी लगेगा जब डाउट या डाउटफुल दे रखा और सेंटेंस नेगेटिव हो। अगर पॉजिटिव है सेंटेंस तो इफ या वेदर लगेगा। तो यहाँ पे सेंटेंस पॉजिटिव है इसलिए वेदर का प्रयोग है, ठीक है। कोर्ट की वर्ब है वो शुड हैव डन है, शुड हैव के साथ थर्ड फॉर्म का मतलब ऐसा होना चाहिए था, पास्ट में ले गया इसको ये, ठीक है। इन द फेस ऑफ एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है क्या, डेस्पाइट के बावजूद। प्रायर के साथ में टू लगता है, ये कुछ दस वर्ड्स होते हैं, जूनियर, सीनियर, इंफीरियर, सुपीरियर ऐसे करके, तो प्रायर में टू लगता है, इसका मतलब पहले, पहले से मतलब है। तो इस बात में शक है, इस बात में संदेह है कि क्या कोर्ट को यहाँ पे ऐसा करना चाहिए था, इसके बावजूद कि एक विशेष प्रतिबंध है जुडिशियल इंटरवेंशन पर। अगर आप डिस्क्वालिफिकेशन प्रोसीडिंग्स की बात करते हैं तो इसमें प्रतिबंध लगा हुआ है कोर्ट्स पर, ठीक है, कि किसी भी स्टेज पर कोर्ट यहाँ पे या न्यायिक हस्तक्षेप नहीं हो सकता है। वो स्टेज जो कि पहले आती है किससे, फाइनल एडजुडिकेशन के, अंतिम निर्णय के, किसके तहत, दसवीं अनुसूची के तहत। बात समझ में आ गई।
आगे देखिए, इन 1992, 1992 में एक ये केस था, ठीक है, किहोटो होलोहान वर्सेज क्या है ये, जैकिलहू, ये केस था। इस केस में एक कॉन्स्टिट्यूशन बेंच, एक पीठ थी, एक जजेस का समूह जो था उसको बेंच बोलते हैं। एक constitution bench while upholding, while के ठीक बाद जब वर्ब लगती है तो आईएनजी लगता है। अपहोल्ड का मतलब होता है सपोर्ट करना, अपहोल्ड का मतलब क्या होता है, सपोर्ट करना, समर्थन करना। सपोर्ट करते हुए किस चीज की, वैलिडिटी, वैधता of the anti defection law, कि एंटी डिफेक्शन लॉ की वैधता है, ये लीगल है, ये बिल्कुल सही है, इस बात को सपोर्ट करते हुए हेल्ड, ये इसकी वर्ब है। इस, इस बेंच ने ये पाया या फिर इस बेंच ने डिसीजन दिया, होल्ड की सेकंड फॉर्म हेल्ड है, that conjunction है कि the speakers decision, कि स्पीकर का जो निर्णय है वॉज, ये इसकी वर्ब हो गई। सब्जेक्ट टू, सब्जेक्ट टू का मतलब होता है ओपन टू, ठीक है, सब्जेक्ट टू का मतलब है ओपन टू, किसी चीज के अधीन आना, कि भाई स्पीकर का जो निर्णय है वो जुडिशियल रिव्यू के अधीन आ रहा, आता है, वो उसमें न्यायिक पुनरावलोकन हो सकता है। ऑल्बिएट, ऑल्बिएट एक कंजंक्शन है, पहली बात तो इसका पार्ट ऑफ स्पीच कंजंक्शन है, इसका मतलब होता है ऑल्दो, ठीक है। ऑल्बिएट ऑन लिमिटेड ग्राउंड्स, यद्यपि आता है, अ, सीमित, सीमित ही आधार है इसका, है ना, कुछ ही मतलब कुछ पॉइंट्स हैं, लेकिन आता जुडिशियल रिव्यू के तहत है। फिर समझिए, 1992 में एक केस हुआ, उसमें कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने ये पाया, ये डिसीजन दिया कि स्पीकर का जो डिसीजन है वो किसके लिए ओपन है, जुडिशियल रिव्यू के लिए। स्पीकर के डिसीजन पर, अ, कोर्ट जो है वो एक बार फिर से उस डिसीजन को देख सकता है, अगर गड़बड़ हुआ तो कोर्ट डिसीजन को चेंज कर सकता है। यद्यपि हालाँकि लिमिटेड ग्राउंड्स पर ही है, कुछ सीमित आधार पर ही है। ग्राउंड्स का मतलब यहाँ पे आधार है। सब्जेक्ट के साथ टू लगता है, इसका मतलब ओपन टू है। और बीच में दे रखा था while upholding the validity of the anti defection law, इसमें कोर्ट ने क्या किया था, एंटी डिफेक्शन लॉ की वैलिडिटी को अपहोल्ड किया था, एंटी डिफेक्शन लॉ जो है, अ, उसके वैधता को सपोर्ट किया था। It also made it clear, it यहाँ पे वही कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के लिए है, इट की वर्ब मेड है, ऑल्सो दे रखा है तो ऑल्सो का प्रयोग मैन वर्ब से पहले होता है, ऑल्सो मैन वर्ब से पहले आता है, याद रखिए, ठीक है। तो कह रहा है कि इसने ये भी क्लियर किया that this should take place, कि ये जो चीज़ है वो होनी चाहिए आफ्टर ए फाइनल डिसीजन, अंतिम निर्णय के बाद। And there can be no interim order, और कोई भी प्रोविजनल या टेम्परेरी ऑर्डर नहीं हो सकता। इंटरिम का मतलब होता है प्रोविजनल, या फिर इसे कह सकते हैं टेम्परेरी। तो टेम्परेरी या प्रोविजनल ये होता है अस्थाई। तो इसमें कोई अस्थाई आदेश नहीं हो सकता एक्सेप्ट किसके अलावा, केवल एक ही चीज हो सकती है, there is an interim disqualification और सस्पेंशन। केवल अस्थाई रूप से डिस्क्वालिफिकेशन हो सकता है, सदस्यता निरस्त की जा सकती है, सस्पेंशन हो सकता है, ठीक है, सस्पेंड किया जा सकता है। इट की वर्ब मेड है, ऑल्सो एडवर्ब है। It clear मतलब इसने ये भी स्पष्ट किया, that conjunction है कि it should take place, कि ये जो चीज़ है जुडिशियल रिव्यू है वो कब हो सकता है, केवल तभी हो सकता है जब फाइनल डिसीजन आ चुका हो, उसी के बाद।
और there can be no interim order, और कोई भी ऐसा आदेश नहीं निकाल सकता सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, अंतरिम आदेश नहीं हो सकता, केवल एक ही चीज हो सकती है, अंतरिम डिस्क्वालिफिकेशन हो सकता है या सस्पेंशन हो सकता है, कोई ऑर्डर नहीं आ सकता। देयर से जब स्टार्ट करते हो तो इन्वर्जन लगता है, तो ये इंटरिम ऑर्डर, ऑर्डर यहाँ पे नाउन है, इंटरिम यहाँ पे एडजेक्टिव है और नो यहाँ पे डिटर्मिनर है, ठीक है, ये डिटर्मिनर है। तो ऑर्डर की वर्ब है वो कैन बी है, क्योंकि इन्वर्जन लग गया, एंड कंजंक्शन है तो नया वाक्य स्टार्ट हो गया। आगे वाले में भी ऐसा ही है, यहाँ पे देयर से स्टार्ट है तो ये डिस्क्वालिफिकेशन यहाँ पे नाउन है, इंटरिम एडजेक्टिव है, एंड डिटर्मिनर है और डिस्क्वालिफिकेशन की वर्ब is है, ठीक है। आगे देखिए, ये आज के क्वेश्चंस हैं, ये आप क्वेश्चंस के आंसर देंगे, circumvent, ploy, occasion and interim. और लाइक जरूर करके जाइएगा और मैक्सिमम शेयर किया कीजिए स्टूडेंट्स के साथ, ताकि और बहुत सारे स्टूडेंट्स जाने कि इंग्लिश कितनी आसान हो सकती है अगर हम किसी न्यूज़पेपर के थ्रू इंग्लिश सीखने का प्रयास करते हैं। इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं आप टेलीग्राम चैनल से, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Ashish Classes के नाम से चैनल है टेलीग्राम चैनल, उस पर जाके आप देख सकते हैं। एक Ashish Classes एप्लीकेशन है, एंड्रॉयड एप्लीकेशन है, वहाँ पर जाकर आप देखेंगे तो वहाँ पर, अ, आपको बहुत सारा अच्छा स्टफ पेड कोर्सेज के रूप में प्रोवाइड करवाया गया है, उनको भी जाके देखें, विजिट करें, डेमो वीडियोस देखें, समझ में आएगा कि कौन सा कोर्स आपके लिए उपयोगी है। आगे देखिए, द डेप्यूटी स्पीकर्स ग्रांट, अब ये जो उपसभापति है उसने क्या किया है, केवल दो दिन दिए हैं for the M L As, M L As के लिए कि वो रिप्लाई करें, मे हैव अकेशन। अब ये जो उनका स्वीकृति है कि केवल दो ही दिन दिए हैं, ये हो सकता है कि इसने क्या किया हो, कारण बन गया हो। अकेशन जो शब्द है, अकेशन का मतलब होता है कोज, या फिर इसका मतलब है गिव राइज टू, कारण बनना। तो हो सकता है कि ये कारण बन गया हो। द इंटरवेंशन, हस्तक्षेप का भी कोर्ट ने हस्तक्षेप क्यों किया, अब लेखक इसको जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहा है कि शायद डेप्यूटी स्पीकर ने केवल दो ही दिन दिए रिप्लाई देने के, इस कारण से हो सकता है कि कोर्ट को बीच में आना पड़ा। बट इट इज डाउटफुल, लेकिन ये संदेहपूर्ण है। इट की वर्ब इज है whether the court should concern itself with the question now, कि क्या कोर्ट को इस प्रश्न पर अपने आप को संबंधित करना चाहिए, इस पर चिंता करनी चाहिए, ये तो यहाँ पे सोचने वाली बात है। When it can be decided, जब ये बात डिसाइड की जा सकती है आफ्टर देयर पॉसिबल डिस्क्वालिफिकेशन, उनके संभव डिस्क्वालिफिकेशन के बाद। अगर डिस्क्वालीफाई वास्तव में कर दिया उपसभापति ने, तब सोचता कोर्ट बीच में क्यों आ गया, ये कहना चाह रहा है। The deputy speakers grant, grant subject है, वर्ब है मे हैव अकेशनड, ठीक है, इट की वर्ब है वो इज है, कोर्ट की वर्ब है वो शुड कंसर्न है, ठीक है, और इट की वर्ब है वो कैन बी डिसाइडेड है, पैसिव है बी के साथ थर्ड फॉर्म। अकेशन का मतलब कॉज या गिव राइज टू है, कारण बनना है। तो डेप्यूटी स्पीकर ने जो केवल दो दिन दिए हैं रिप्लाई देने के, शायद ऐसा हुआ हो, मैं संभावना बताता है, may have plus third form मतलब ऐसा हुआ होगा, ये एक दूर की संभावना हो गई है, पास्ट चला गया है, तो शायद इस कारण से कोर्ट ने हस्तक्षेप किया होगा। लेकिन ये शक संदेहपूर्ण है कि क्या कोर्ट जो है उसको अपने आप को कंसर्न करना चाहिए, कंसर्न मतलब या संबंधित, क्या इस प्रश्न से अपने आप को जोड़ना चाहिए।
व्हेन, जब ये डिसाइड किया जा सकता है उनके पॉसिबल डिस्क्वालिफिकेशन के बाद भी डिसाइड कर सकता था कोर्ट, बीच में क्यों आ गया। There are court judgments, court के कुछ निर्णय हैं, इसकी वर्ब are है, दैट से, वो ये दैट रिलेटिव प्रोनाउन है, इस जजमेंट्स के लिए है, इसकी वर्ब से है। उन जजमेंट्स में कहा गया है कि कंप्लायंस विद नेचुरल जस्टिस, कि कोई भी नेचुरल जस्टिस है, कोई भी स्वाभाविक एक न्याय है, उसका कंप्लायंस, कंप्लायंस का मतलब होता है आज्ञा का पालन करना, उसको ओबे करना, इज नॉट बेस्ड ऑन, ये कंप्लायंस जो है वो आधारित नहीं है, ये इसकी वर्ब है, बेस्ड के साथ ऑन लगाते हैं, किस पर, the number of days given, वो जो संख्या दे रखी है आपको, जैसे दो दिन दिए इसने, है ना, वैसे और संख्या उस पर आधारित नहीं है, बट ऑन वेदर, इस बात पर आधारित है कि whether sufficient opportunity was given before a decision, की किसी निर्णय लेने से पहले क्या कोई सफिशिएंट, अ, अपॉर्चुनिटी दी गई थी, पर्याप्त अवसर दिया गया था। तो काफ़ी सारे कोर्ट जजमेंट्स हैं जिसमें कहा गया है कि जो कोई भी जस्टिस है, नेचुरल जस्टिस है, उसका ओबीडियंस, उसकी आज्ञाकारिता, उसका पालन करना, वो बेस्ड नहीं है डेज के संख्या से, है ना, बल्कि ये बेस्ड है किस पर, सफिशिएंट अपॉर्चुनिटी पर कि क्या पर्याप्त अवसर तो दिया गया था डिसीजन के लिए। ऐसा नहीं कि दो दिन में करो, दस दिन में करो, डिसीजन के लिए टाइम मतलब एक पर्याप्त अपॉर्चुनिटी उनको मिलनी चाहिए। आगे देखिए, based on a conclusion in Nabam Rebia 2016, ये भी एक केस का नाम है। अब इसके एक केस में क्या एक कंक्लूजन निकाला गया था, एक निष्कर्ष निकाला गया था, दैट ए प्रिजाइडिंग ऑफिसर, ये पीठासीन अधिकारी होता है, कहीं पर आप देखेंगे कोई भी चुनाव है, अ, वहां पर एक ऑफिशियल होता है जो इंचार्ज बनाया जाता है, उसको बोलते हैं प्रिजाइडिंग ऑफिसर। तो एक कंक्लूजन जो दिया गया था कोर्ट के द्वारा, एक निर्णय दिया गया था 2016 में, नबाम रेबिया नाम से केस था, उस केस में प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो है <coughs> उसमें कहा गया है कि उसको एडजुडिकेट नहीं करना चाहिए, पीठासीन अधिकारी को निर्णय नहीं देना चाहिए, एडजुडिकेट निर्णय देना। एनी डेफेक्शन कंप्लेंट, ठीक है, किसमें, किसी भी दल बदल की शिकायत पर, while a motion for his own removal is pending, कब, जब एक प्रस्ताव, मोशन मतलब प्रस्ताव, है ना, फॉर हिज ओन रिमूवल, उसके खुद के रिमूवल का प्रस्ताव जो है पेंडिंग है, उस समय कोई निर्णय पीठासीन अधिकारी को नहीं देना चाहिए। पीठासीन अधिकारी खुद ही रिमूव, मतलब उसके रिमूवल का ही प्रस्ताव यहाँ पे दे रखा है, तो ऐसा नहीं हो सकता। तो डिसीडेंट सेंट ए मोशन, जो बागी विधायक हैं उन्होंने क्या भेजा, एक प्रस्ताव भेजा, to get the deputy speaker removed, क्या कि डेप्यूटी स्पीकर को ही हटा दिया जाए, ठीक है। गेट यहां पे है वो पॉजिटिव वर्ब है, मेक पॉजिटिव वर्ब होती है, गेट पॉजिटिव वर्ब है और हैव पॉजिटिव वर्ब है। कौन सी वर्ब्स हैं? पॉजिटिव वर्ब्स, प्रेरणार्थक क्रिया बोलते हैं हिंदी में। आपको अगर बहुत आसानी से समझना है इसको तो इतना समझिए, इनके बाद में एक और क्रिया आ जाए, अगर इनके बाद में एक और क्रिया आ जाए तो इसके साथ तो लगाते हैं बेस फॉर्म, इसके साथ लगाते हैं थर्ड फॉर्म और इसके साथ लगाते हैं थर्ड फॉर्म, दैट्स इट। इतना ही याद रखें। अगर इनके साथ बेस फॉर्म लगाई जाए तो इसके साथ वी जीरो, इन दोनों के साथ थर्ड फॉर्म, दैट्स इट, और कुछ नहीं सोचना इसके बारे में, ठीक है।
फिर समझिए, एक कंक्लूजन के आधार पर जो 2016 में दिया गया था, क्या कंक्लूजन था कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर पीठासीन अधिकारी है, उसको निर्णय नहीं देना चाहिए। कब? जब कोई मतलब किसी भी डेफेक्शन कंप्लेंट पर कोई भी दल बदल की शिकायत मिली है तो उस पर निर्णय नहीं देना चाहिए, एडजुडिकेट का डिसीजन देना है जब उसके खुद के रिमूवल का प्रस्ताव ही पेंडिंग है। अब आगे समझाया गया है कि जो बागी विधायक हैं उन्होंने एक प्रस्ताव भेजा है डेप्यूटी स्पीकर को हटाने का, तो फिर ये पीठासीन अधिकारी जो हुआ ये कैसे डिसीजन दे सकता है, क्योंकि इसका खुद का रिमूवल पेंडिंग है। आफ्टर ही रिजेक्टेड इट, जब इसने रिजेक्ट कर दिया उसके बाद the rejection has also been question in court, जो रिजेक्शन है उसको भी क्वेश्चन किया गया कोर्ट में, उस पर भी प्रश्न उठाया गया कि रिजेक्शन हो कैसे सकता है। Thus raising a jurisdiction question, इस प्रकार से ये एक क्वेश्चन उठ गया है, ज्यूरिसडिक्शन का न्याय क्षेत्र है कि क्या ये न्याय क्षेत्र में आता है। On the adjudicatory power of the deputy speaker, कि क्या ये उपसभापति के एडजुडिकेटरी पावर में आता है, क्या इसके पास वो पावर है कि निर्णय दे सकता है। Who of necessity, जो नेसेसिटी के वसीभूत आवश्यकता है इसके चलते has to decide disqualification questions, जिसे कि डिस्क्वालिफिकेशन क्वेश्चंस को डिसाइड करना है किसके एब्सेंस में, स्पीकर के एब्सेंस में, सभापति नहीं है तो उपसभापति ऐसा करेगा। फिर समझिए, तो कह रहा है जब इस इन्होंने रिजेक्ट कर दिया इसको तो रिजेक्शन क्वेश्चन भी कोर्ट में आ गया, इस पर भी प्रश्न उठाया गया। ही की वर्ब रिजेक्टेड है, है ना, द रिजेक्शन है, इसकी वर्ब है हैज बीन क्वेश्चनड, ऑल्सो है वो अगर बीन लगा रखा है, बी लगा रखा है, बीइंग लगा रखा है तो हेल्पिंग वर्ब और बी बीन बीइंग के बीच में आता है। तो कह रहा है कि जब उसने रिजेक्ट कर दिया तो ये रिजेक्शन भी क्वेश्चन में आ गया, इस पर प्रश्न उठाया गया कोर्ट में। और इस प्रकार से एक प्रश्न उठा, रेज यहाँ पे जो है वो ट्रांजिटिव वर्ब होती है, रेजिंग यहाँ प्रेजेंट पार्टिसिपल रूप में है, ऐसा होते हुए जब एक कंटिन्यूअस एक्शन डिनोट करना होता है तो आईएनजी लगता है। प्रश्न उठाते हुए किस पर, ज्यूरिसडिक्शन क्वेश्चन है, ये एक न्याय के क्षेत्र का प्रश्न है कि क्या इसके न्याय क्षेत्र में आता है, ठीक है, क्या ये डेप्यूटी स्पीकर के एडजुडिकेटरी पावर में आता है, जिसे कि आवश्यकता के चलते डिसाइड करना होता है। हैज टू जो है वो हु, इस डेप्यूटी स्पीकर के रिलेटिव प्रोनाउन है, ये इसके लिए आ रहा है, ठीक है। हैज टू मतलब करना पड़ता है डिसाइड डिस्क्वालिफिकेशन क्वेश्चंस को, किसकी एब्सेंस में, स्पीकर की एब्सेंस में। Motions to remove a presiding officer, अब जो प्रस्ताव है किस चीज के लिए, पीठासीन अधिकारी को हटाने का प्रस्ताव, should not become a ploy, ये रूज नहीं होना चाहिए। रूज, ट्रिक, टैक्टिक, तिकड़म या चाल को बोलते हैं। सरकमवेंट का मतलब अवॉइड करना होता है, टालना होता है। अब कह रहा है कि ये जो प्रस्ताव आप पारित कर रहे हो किसके लिए, पीठासीन अधिकारी को हटाने के लिए, लेखक कह रहा है कि वो कोई तिकड़म या चाल नहीं होनी चाहिए। किस लिए, डिस्क्वालिफिकेशन प्रोसीडिंग्स को टालने के लिए, कि आप डिस्क्वालिफिकेशन की प्रक्रिया को टालना चाहते हो उसके लिए चाल नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इफ कोर्ट्स काउंटनेंस मनूवर्स, यदि कोर्ट्स जो हैं वो स्वीकृति देते हैं, ये होता है गिव अप्रूवल, बात करी थी हमने फर्स्ट स्लाइड में ही। मनूवर्स का मतलब ट्रिक या प्लो या रूज ही होता है। तो यदि कोर्ट्स जो हैं वो इस प्रकार की चाल को अनुमति देते हैं टू प्रीएम्प्ट, प्रीएम्प्ट का मतलब होता है रोकना, रोकने के लिए, इसको फोरस्टाल भी बोलते हैं, पहले से रोक लेना। अ डिसीजन ऑन, एक निर्णय को रोकने के लिए, on whether legislators camping in another state. Camp का मतलब यहाँ पे है कि आप आउटसाइड, मतलब जिस जहाँ रहते हैं वहाँ से छोड़कर कहीं और जाके आप समूह में रह रहे हो, टेम्परेरी स्टे कर रहे हो, शेल्टर लिए हुए हो। जैसे अभी ये विधायक लोग जो हैं असम में किसी होटल में रुके हुए हैं, गुवाहाटी में रुके हुए हैं, तो इसको बोलेंगे कैंपिंग, ठीक है। तो जो लेजिस्लेटर्स हैं, विधायक हैं, जो किसी और स्टेट में रह रहे हैं फिलहाल, and questioning the chief minister majority, और वो प्रश्न उठा रहे हैं कि चीफ मिनिस्टर के पास, जैसे उद्धव ठाकरे जो महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर हैं, उनके पास मेजोरिटी नहीं है, तो have incurred disqualification. तो क्या उन्होंने, अब ये लेजिस्लेटर्स की वर्ब है, क्या उन्होंने, क्या उन विधायकों ने इनकर किया है, इनकर का मतलब सफ़र या एक्सपीरियंस, क्या उन्होंने परिणाम भुगता है डिस्क्वालिफिकेशन का, कैसे, by voluntarily giving up membership of their party, कि उन्होंने अपनी पार्टी की जो सदस्यता है वो खुद से छोड़ दी है। वॉलंटरीली मतलब ऑन इट्स ओन, स्वयं से, गिव अप का मतलब छोड़ना। दे अंडरमाइन, अब वो कमज़ोर बना देते हैं, अंडरमाइन का मतलब होता है वीकन या इरोड, वीकन या इरोड, वो कमज़ोर कर देते हैं किस चीज़ को, the anti defection law, anti defection law को, एंड रेंडर न्यूगेटरी रूलिंग्स, और जो कोर्ट की रूलिंग्स हैं उनको बना देते हैं। न्यूगेटरी मतलब होता है यूजलेस या फिर क्या बताया था मैंने आपको, फ्यूटाइल, व्यर्थ। रेंडर का मतलब होता है बिकम, आ, बनना या बनाना, मेक या बिकम मान, मान लीजिए, बनना या बनाना, ठीक है, ये बनाने का अर्थ है। बाय कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशन बेंचेज, जो भी रूलिंग्स कॉन्स्टिट्यूशन बेंचेज ने दी है, क्या उनके निर्णय को ये न्यूगेटरी बना देता है। फिर समझ लीजिए, तो यदि कोर्ट्स हैं वो तिकड़म या चाल जो है ये इस प्रकार से डिस्क्वालिफिकेशन प्रोसीडिंग्स को टालने की जो चाल है, क्या उसको अनुमति अगर देते हैं किस लिए, एक डिसीजन को रोकने के लिए, डिसीजन किस बात पर कि क्या जो लेजिस्लेटर्स दूसरे स्टेट में रह रहे हैं और मुख्यमंत्री की मेजोरिटी प्रश्न उठा रहे हैं, क्या उन्होंने डिस्क्वालिफिकेशन को सफ़र किया है, कैसे, voluntarily giving up membership their party, अपनी पार्टी की सदस्यता खुद छोड़कर, ठीक है। तो यदि ऐसा है तो ये क्या करते हैं, ये कोर्ट्स जो हैं वो अंडरमाइन करते हैं, कमज़ोर बनाते हैं इस कानून को, ठीक है। और क्या करते हैं, और जो कॉन्स्टिट्यूशन बेंचेज हैं उनके द्वारा दिए गए जो निर्णय हैं उसको भी ये व्यर्थ करते हैं कि उन्होंने निर्णय दिया उसका तो महत्व ही नहीं है, क्यों निर्णय दिया फिर उन्होंने। When defection is seen, is seen passive voice है, जब दल बदल को देखा जाता है as a serious menace, menace का मतलब होता है थ्रेट, एक खतरे के रूप में, बाय द कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान के द्वारा। तो यदि संविधान दल बदल को एक सीरियस खतरे के रूप में देखता है तो court should not act in furtherance, तो कोर्ट्स को काम नहीं करना चाहिए किस रूप में, इसको आगे बढ़ाने के रूप में, ऑफ it, मतलब इसको आगे नहीं बढ़ाना चाहिए। यदि संविधान में ये समझ में आ रहा है आपको कि दल बदल जो है वो एक सीरियस खतरा है, ठीक है, तो फिर कोर्ट्स को इस चीज़ को बढ़ावा नहीं देना चाहिए। The duty to protect those, तो जो कर्तव्य है कि आप उनको रक्षा करेंगे रॉन्गली डिस्क्वालीफाइड, कि जिसको आपने रोंग तरीके से डिस्क्वालीफाई कर दिया। कई बार क्या होता है, डेप्यूटी स्पीकर रोंग तरीके से डिस्क्वालीफाई कर दिया तो फिर कोर्ट की जिम्मेदारी है कि उसमें इंटरफेरेंस का दिखाए, इंटरवेंशन करे, वो तो महत्वपूर्ण है, तो ड्यूटी की वर्बीज है। बट सो इज कॉलिंग, लेकिन उतना ही इंपॉर्टेंट ये भी है कि calling to account defectors, call to account, ये पूरा ही मैंने हाईलाइट करना था, इसका मतलब है जिम्मेदार ठहराना। उतना ही इंपॉर्टेंट है कि जिम्मेदार ठहराया जाए दल बदलने वालों को, हुज मोटिव्स आर सस्पेक्ट, जिनके उद्देश्य जो हैं वो सस्पिशियस हैं, संदेहास्पद हैं। मोटिव्स का मतलब उद्देश्य, आर इसकी वर्ब है, सस्पेक्ट यहाँ पे एडजेक्टिव है, लिंकिंग वर्ब है आर, इसके बाद में कॉम्प्लीमेंट है सस्पेक्ट, यहाँ सस्पिशियस से है, डाउटफुल से है, इसका मतलब है सस्पिशियस या फिर इसका मतलब है डाउटफुल। फिर समझिए, तो कह रहा है ये तो इंपॉर्टेंट है, ये कर्तव्य तो चाहिए कि भाई आपको उन लोगों को बचाना है जिनको रॉन्ग तरीके से डिस्क्वालीफाई किया गया, लेकिन उतना ही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप डिफेक्टर्स को क्या करें, कॉल टू अकाउंट करें, मतलब उनको जिम्मेदार ठहराएँ, उनको धमकाएँ जिनका मोटिव जो है सस्पिशियस है, संदेहास्पद है। एक सो की भूमिका याद रखिए, सो जब स्टार्ट करते हो, बट चूंकि कंजंक्शन है तो ये स्टार्ट हो गया, तो इन्वर्जन लग रहा है, पहले वर्ब है उसके बाद में ये सब्जेक्ट का काम करेगा, जेरेंड का काम करेगा, ठीक है। तो अगर सो से स्टार्ट करते हो सेंटेंस तो इन्वर्जन लगता है, क्रिया कर्ता से पहले आती है। तो ये था सब आज का एडिटोरियल। अब मिलेंगे कल एक नए सेशन के साथ ठीक शाम पाँच बजे। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।